किसान भाइयों, इस वीडियो में मैं आपको मिर्च में लगने वाले सभी कीड़ों और उसके रासायनिक प्रबंधन के बारे में बताने वाला हूं, इसलिए आप इस वीडियो के अंत तक जरूर बने रहें। इस वीडियो में आपको सभी कीड़ों और उससे अफेक्टेड प्लांट्स की फोटोग्राफ देखने को मिलेंगी। साथ ही एक साथ कई कीटनाशकों का नाम लिखा हुआ है, जिसमें से आप किसी एक कीटनाशक का भी प्रयोग करके उस कीट का प्रबंधन कर सकते हैं। साथ ही आप स्क्रीनशॉट या फिर लिख कर भी वो कीटनाशक आसानी से खरीद सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं मिर्च के फल भेदक या फिर फ्रूट बोरर की। इस कीट का रासायनिक प्रबंधन करने के लिए इमामेक्टिन बेंजोएट 5% एसजी की 80 ग्राम की मात्रा 200 लीटर पानी में मिलाकर एक एकड़ में छिड़काव करें, या फिर फ्लूबेंडियामाइड 20% डब्ल्यूजी की 100 से 120 ग्राम की मात्रा 200 लीटर पानी में मिलाकर प्रति एकड़ की दर से छिड़काव करें, या फिर क्लोरेंट्रानिलिपोल 18.5 एसजी की 60 मिलीलीटर की मात्रा 200 लीटर पानी में मिलाकर प्रति एकड़ की दर से छिड़काव करें। अब बात करते हैं मिर्च के घातक कीट थ्रिप्स के बारे में, जो रस चूसने के साथ साथ लीफ कर्ल वायरस भी फैलाता है, जिससे मिर्च में काफ़ी नुकसान देखने को मिलता है। इसका प्रबंधन करने के लिए thiamethoxam 12.6% plus lambda cyhalothrin 9.5% ZC की 60 मिलीलीटर की मात्रा 200 लीटर पानी में मिलाकर प्रति एकड़ की दर से छिड़काव करें, या फिर आप इमामेक्टिन बेंजोएट 5% एसजी 80 ग्राम प्रति एकड़ की दर से छिड़काव कर सकते हैं, या फिर फिप्रोनिल 5% एससी 320 से लेकर के 400 मिलीलीटर प्रति एकड़ की दर से 200 लीटर पानी में मिलाकर छिड़काव करें। इन तीनों में से किसी एक इंसेक्टिसाइड का प्रयोग करके आप इस कीट से छुटकारा पा सकते हैं। अब बात करते हैं सफ़ेद मक्खी यानी कि वाइट फ्लाई की। ये भी लीफ कर्ल फैलाता है। लीफ कर्ल इस प्रकार से होता है जैसा कि आप फोटो में देख सकते हैं, पत्तियां ऊपर की तरफ मुड़ जाती है। इससे मिर्च की फसल में काफ़ी नुकसान देखने को मिलती है। इससे बचाव के लिए पायरीप्रोक्सीफीन 10% ईसी 200 मिलीलीटर की मात्रा को 120 लीटर पानी में मिलाकर प्रति एकड़ की दर से छिड़काव करें, या फिर डाइफेंथ्यूरॉन 50% डब्ल्यूपी 240 ग्राम की मात्रा को 200 लीटर पानी में मिलाकर छिड़काव कर सकते हैं, या फिर एसिटामिप्रिड 20% एसपी 40 ग्राम की मात्रा को 150 से लेकर 200 लीटर पानी में मिलाकर छिड़काव कर सकते हैं। अब बात करते हैं जैसिड्स के बारे में। ये भी रस चूसने वाला कीट है जो पत्तियों से रस चूस लेता है, जिससे प्लांट का ग्रोथ काफ़ी कम देखने को मिलता है। इससे बचाव के लिए इमिडाक्लोप्रिड 17.8% एसएल की 50 से लेकर के 100 मिलीलीटर की मात्रा 200 लीटर पानी में मिलाकर प्रति एकड़ की दर से छिड़काव करें। किसान भाइयों, कभी-कभी फसल अचानक मुरझाकर मर जाती है, जिससे किसान भाइयों को ये समझ में ही नहीं आता है कि पौधे आखिर क्यों मर रहे हैं। तो इसका एक कारण सूत्रकृमि यानी कि नीमाटोड्स हो सकता है। इसके इन्फेस्टेशन के कारण पौधे मर सकते हैं। तो किसान भाइयों, इससे बचाव के लिए गर्मी के मौसम में 10 से 15 दिनों के अंतराल पर 2 से 3 बार सूत्रकृमि संक्रमित क्षेत्र की गहरी जुताई करें और प्रतिरोधी किस्मों का ही चयन करें। रोपाई से 10 दिन पहले 200 किलोग्राम नीम की खली प्रति एकड़ की दर से खेत में डालें। नीमाटोड से बचाव के लिए पौधों का जड़ उपचार भी किया जाता है। जड़ उपचार करने के लिए कार्बोसल्फान 25 एसी की 1 ग्राम की मात्रा 2 लीटर पानी में मिलाकर एक घोल तैयार कर ले। उस घोल में पौधों की जड़ों को एक घंटे के लिए डुबोकर रखें। उसके बाद पौधों का ट्रांसप्लांटिंग करें। अब अगले कीट की बात करते हैं जो है तंबाकू सुंडी यानी कि टोबैको कैटरपिलर। इससे बचाव करने के लिए नोल्यूरॉन 10% ईसी या फिर क्लोरफेनापार 10% एससी की 150 मिलीलीटर मात्रा 200 लीटर पानी में मिलाकर प्रति एकड़ की दर से छिड़काव करें या फिर इमामेक्टिन बेंजोएट 5% एसजी 80 ग्राम की मात्रा 200 लीटर पानी में मिलाकर प्रति एकड़ की दर से छिड़काव कर सकते हैं। या फिर फ्लूबेंडियामाइड 20% डब्ल्यू जी की 100 से लेकर के 120 ग्राम की मात्रा 200 लीटर पानी में मिलाकर प्रति एकड़ की दर से छिड़काव कर सकते हैं। किसान भाइयों, मिर्च की फसल में मकड़ी का भी प्रकोप देखने को मिलता है। इसके प्रकोप से बचने के लिए प्रोपरजाइड 57% ईसी की 600 मिलीलीटर की मात्रा लगभग 240 लीटर पानी में मिलाकर प्रति एकड़ की दर से छिड़काव करें या फिर डाइफेंथ्यूरॉन 50% डब्ल्यूपी की 240 ग्राम की मात्रा लगभग 300 लीटर पानी में मिलाकर प्रति एकड़ की दर से छिड़काव करें या फिर क्लोरफेनापार 10% एसजी की 400 मिलीलीटर की मात्रा 200 लीटर पानी में मिलाकर प्रति एकड़ की दर से छिड़काव कर सकते हैं। किसान भाइयों, इस प्रकार से पत्तियों में पत्ती सुरंगक यानी कि लीफ माइनर का भी प्रकोप देखने को मिलता है। इससे बचाव के लिए सायंट्रानिप्रोल 10.26% ओडी 240 मिलीलीटर की मात्रा प्रति एकड़ की दर से 200 लीटर पानी में मिलाकर छिड़काव करें। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।